नमस्कार साथियों, आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे economics के नवीनतम पाठ्यक्रम के बारे में, जो कि ba 3rd semester के छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग economics के syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें हमको history of economicthought के बारे में पढ़ना है। history of economicthought यानी कि एक प्रकार से जो आर्थिक विचारों का इतिहास रहा है उसके बारे में हम बेसिकली जानने वाले हैं। बहुत ही बारीकी के साथ हम लोग चैप्टर वाइज वीडियोस को देखेंगे। हर एक चैप्टर पर चर्चा करने वाला हूं अब की बार यूट्यूब पर, तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आपको मैं एक एक चैप्टर के बारे में बताऊंगा कि इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हैं और कौन-कौन से व्यक्ति आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं। economics यानी arthshastra बोलते हैं। आप अभी सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा दे चुके हैं, 3rd semester में आप गए हैं कि नहीं गए हैं, इसको लेकर के आपके दिमाग में चल रहा होगा कि रिजल्ट अभी कब आएगा। सर रिजल्ट की टेंशन ना लें, रिजल्ट की टेंशन इसलिए ना लें चूँकि बैक पेपर आ चुका, मान लेते हैं एक आध पेपर में ऊंच नीच हो जाती है तो आप बैक पेपर डाल देंगे तो एक प्रकार से आप अगले सेमेस्टर की तैयारी प्रारंभ कर दें, यानी कि अब आप 3rd semester की तैयारी शुरू कर दीजिए। इसीलिए मैंने syllabus हर एक सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का डिस्कस करना शुरू कर दिया है। इससे पहले आप लोगों ने हिंदी का syllabus देखा होगा, आप लोगों ने, अ, पॉलिटिकल साइंस का syllabus देखा होगा, जियोग्राफी का syllabus देखा होगा, ठीक है, अ, हिस्ट्री का syllabus देखा होगा, और एक प्रकार से और कुछ syllabus जैसे सोशोलॉजी वगैरह का syllabus अभी आने वाला है, वो भी आ जाएगा एक दो दिनों में, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। शिक्षा शास्त्र का syllabus आप लोगों ने देखा। तो ba 3rd semester में history of economicthought यानी आर्थिक विचारों का इतिहास आपको पढ़ना होता है। नवीनतम पाठ्यक्रम है 2024-25 की परीक्षाओं के लिए। आगे यही syllabus रहेगा, इसको इसमें चेंजमेंट अभी होने वाला बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। आप किसी भी विश्वविद्यालय से हैं, किसी भी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, आपको यही syllabus पढ़ना है। अब आइए देखने का प्रयास करते हैं कौन-कौन से विद्वान आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं। देखिए, सबसे पहले विद्वान जो हैं आपके पाठ्यक्रम में, उनका नाम है कौटिल्य, ठीक है। आपको दिखाई पड़ रहा होगा यहाँ पर। कौटिल्य की बात करें, कौटिल्य का मतलब क्या, कौटिल्य कौन है? कौटिल्य एक प्रकार से चाणक्य, ठीक है। कौटिल्य की बात की तो इन्होंने जो आर्थिक विचार दिया है, इनके आर्थिक विचारों के बारे में हम लोग जानेंगे। कौटिल्य कौन थे इनके बारे में जानेंगे। कौटिल्य का बेसिकली नाम क्या था? विष्णुगुप्त, ठीक है। इनका क्या नाम है? इनका नाम है विष्णुगुप्त, ठीक है। और इन्हीं को एक प्रकार से चाणक्य, कौटिल्य को ही क्या कहते हैं? चाणक्य कहते हैं। इनका नाम क्या है? और एक नाम इनका चाणक्य भी है, विष्णुगुप्त भी है। ये प्रधानमंत्री थे किसके? चंद्रगुप्त मौर्य के, ठीक है। किसके? चंद्रगुप्त मौर्य के एक प्रकार से शास मतलब दरबार में एक प्रकार से ये प्रधानमंत्री के पद पर थे। चूँकि चंद्रगुप्त मौर्य को एक प्रकार से बचपन से लेकर के और उनकी युवा अवस्था तक इन्होंने साथ दिया था चाणक्य ने। चाणक्य ने ही चंद्रगुप्त बालक को एक प्रकार से राजा बनाया था। नंद वंश की गद्दी जो थी, जिस पर घनानंद का शासन था, उसको कब्जाने में एक प्रकार सबसे बड़ी मदद इन्होंने करी थी चाणक्य ने, कौटिल्य ने। कौटिल्य की एक पुस्तक है, उसका नाम है arthshastra, ठीक है।
arthshastra बेसिकली ये पुस्तक नाम से arthshastra इसका है economics, लेकिन ये एक प्रकार से राजनीति से संबंधित पुस्तक है, राजनीति से रिलेटेड पुस्तक है। लेकिन राजनीति में चूँकि एक प्रकार से अर्थतंत्र का बड़ा योगदान होता है, इकोनॉमिक सेक्टर जो है एक प्रकार से इकोनॉमी का एक प्रकार से बड़ा योगदान होता है किसमें, arthshastra में। तो इकोनॉमिक पक्ष पर किस तरीके से कौटिल्य ने अपने विचार दिए हैं, हम लोग जो है इस चैप्टर में देखेंगे। हालांकि इसका पहला चैप्टर जो है जब मैं व्हाइट बोर्ड पर पढ़ा रहा था तो मैंने दिया हुआ है, आपने अगर नहीं देखा तो प्लीज़ जा करके उसको देख लें, ठीक है, वीडियोस पड़ा हुआ है। बाकी और भी सब्जेक्ट मतलब इन सभी के बारे में मैं आपकी बार विधिवत तरीके से जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो चैप्टर वाइज वीडियोस आपकी होने वाली है, तो आप सभी लोगों एक प्रकार से आ जाइए, क्योंकि कौटिल्य के बारे में आ, कई सारी चीज़ें हैं, कई सारी जानकारी है जो मैं आपको देने का प्रयास करूँगा, ठीक है। कौटिल्य बेसिकली एक प्रकार से <coughs> 321 ईसा पूर्व में गद्दी पर बैठते हैं, ठीक है, और मतलब जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं और उन्हीं के दरबार में एक प्रकार से सबसे बड़े पद पर जो थे यही थे। दूसरे विद्वान हैं बैलियोवर। बैलियोवर भी एक प्रकार से विद्वान हैं और बेसिकली अगर इनकी बात की जाए बैलियोवर की, तो इनके द्वारा जो आर्थिक विचार दिए गए उनके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। बैलियोवर ने एक प्रकार से लोक वित्त पर अपने विचार दिए हैं, संतुलित व्यय पर विचार दिया है, कल्याणकारी राज्य संबंधी विचार दिए हैं, ठीक है, और भी आर्थिक विचार इन्होंने प्रेरणा दिशा निर्देश दिया है, आर्थिक समाज पर विचार दिया है, गरीबी और भीख मांगने पर एक, एक उसको गरीबी और भीख मांगने को सामाजिक अभिशाप बताते हैं। तो सारी बातें जो है बैलोवर करते हैं। बैलोवर बेसिकली अगर बात करें तो ये दक्षिण भारत के तमिलनाडु राज्य के हिंदू संप्रदाय के एक विचारक और उपदेशक रहे हैं, ठीक है। तो यानी कि ये दक्षिण भारत से संबंधित रहे हैं कौन, बैलोवर, ठीक है, एक विचारक है, उपदेशक हैं, ठीक है। और ध्यान रखेंगे इनके बारे में तो ये एक प्रकार से एक संत थे, भविष्यवक्ता थे, ठीक है। इनकी रचना एक है, उसका नाम है थिरुक्कुलर, ठीक है, जो संगम साहित्य की रचना मानी जाती है दक्षिण भारत में। संगम साहित्य बेसिकली बड़ा फेमस साहित्य माना जाता है और संगम साहित्य दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में जानकारी देता है, ठीक है। तो बैलोवर के बारे में हमको देखना है। यहाँ से हालांकि प्रश्न पूछा नहीं गया है पिछले वर्ष, लेकिन फिर भी हम लोग चर्चा कर लेंगे। तीसरे चैप्टर में हम लोगों को क्या पढ़ना है, दादा भाई नौरोजी के बारे में पढ़ना है। दादा भाई नौरोजी की अगर बात की है तो इन्होंने एक प्रकार से बड़ा काम किया है और खास करके स्वतंत्रता सेनानी भी रहे हैं, ठीक है। इनका जन्म हुआ था 1825 में, इनकी मृत्यु हुई थी मतलब कि इनका जन्म कब हुआ भैया, 1825 में इनका जन्म होता है, मृत्यु इनकी 1917 में हो जाती है, किसकी, दादा भाई नौरोजी की, ठीक है। दादा भाई नौरोजी की बात की जाए तो इनको एक प्रकार से grand old man of India कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को, ठीक है। <coughs> भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापकों में से इनका नाम शामिल है। इनके आर्थिक विचार के बारे में हमको पढ़ना है। इसके बाद में अगले विद्वान आपके आते हैं, तो इन सभी के बारे में भी चर्चा करूंगा तो बड़ा लंबा वीडियो हो जाएगा, इसीलिए हम लोग एक एक करके एक एक चैप्टर में हम सभी के बारे में चर्चा कर लेंगे कि रोमेश चंद्र दत्त कौन हैं और रोमेश चंद्र दत्त ने क्या आर्थिक विचार दिए हैं जिसके लिए इनका नाम हमको या इनका इनके बारे में हमको पढ़ना पड़ता है, हमारे syllabus में संकलित हैं। तो रोमेश चंद्र दत्त की अगर बात की है तो रोमेश चंद्र दत्त जी जो हैं ये भी एक प्रकार से एक इतिहास मतलब एक जो है जो है अर्थशास्त्री हैं बेसिकली, ठीक है। 1848 में इनका जन्म हुआ। कब हुआ? 1848 में इनका जन्म होता है और 1909 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। कलकत्ता के एक बंगाली परिवार में इनका जन्म हुआ था। अठारह सौ उनहत्तर में भारतीय सिविल सर्विस में चुने भी गए थे, ये कमिश्नर के पद पर पहुँचे, ठीक है। उसके बाद में अठारह सौ निन्यानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी चुने जाते हैं। फिर उन्नीस सौ ईस्वी में लंदन विश्वविद्यालय में भारतीय इतिहास के आचार्य नियुक्त होते हैं। तो भारत का आर्थिक इतिहास इन्होंने एक पुस्तक लिखी, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया। कौन सी पुस्तक इनकी बड़ी फेमस है? इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है। Eco economic history of India, economic history of India, ये पुस्तक बड़ी फेमस है इनके बारे में। तो उसी पुस्तक में इन्होंने एक प्रकार से भारतीय arthshastra के बारे में, भारतीय आर्थिक विचारों के बारे में जानकारी दी है। बेसिकली हम सभी के बारे में डिटेल में जानकारी देखें। यहाँ पर जन्म मरण इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ से कई प्रश्न ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं। तो साथ ही साथ जब मैं जब इनके बारे में चर्चा करूंगा, इनका चैप्टर पढ़ाऊंगा, तो इनके बारे में बनने वाले जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे वो भी उसी चैप्टर में हम लोग देख लेंगे। और अब की बार मैं प्रयास करूंगा कि संपूर्ण syllabus आपका कंप्लीट करवाने का, ठीक है। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दें। इस वीडियो को जितना अधिक आप लाइक करोगे, शेयर करोगे, व्यू इस पर आएगा जितना अधिक, उसी हिसाब से एक प्रकार से आपका संपूर्ण syllabus बिल्कुल फ्री में अवेलेबल करवा दिया जाएगा यूट्यूब पर। आप आसानी से पढ़ें और परीक्षा के अंतिम समय में मॉडल पेपर mahasangram वीडियो धुआंधार तरीके से मैं दूंगा आपकी बार, ठीक है। चूँकि अब की बार डिजिटल बोर्ड हमारे साथ है और मैं आपकी बार एक प्रकार से आपके शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति लाने वाला हूं, तो आप सभी लोग हमारा साथ दें, ठीक है। अगर आप ही पीछे हटोगे तो फिर एक प्रकार से मन जो होगा, हमारा मनोबल जो होगा वो टूटने लगेगा। इसीलिए ज़रूरी है कि आप एक कदम हमारे साथ मिला करके चलें, मैं आपके साथ हमेशा जुड़ा रहूँगा, ठीक है। फिर इसके बाद में अगले जो विद्वान हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। पाँचवें चैप्टर में हमको क्या पढ़ना है भैया? पाँचवें चैप्टर में हम लोगों को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के बारे में पढ़ना है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के बारे में सभी लोग जानते होंगे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एक प्रकार से भारतीय जो संविधान सभा या संविधान निर्मात्री सभा थी उसकी एक समिति थी, प्रारूप समिति, उसके अध्यक्ष थे, जो कि संविधान निर्मात्री सभा की एक प्रकार से संविधान निर्मात्री समिति थी, प्रारूप समिति, उसके अध्यक्ष थे भीमराव अंबेडकर जी, उसके सलाहकार थे बी एन राव जी। सब बहुत विद्वान आदमी थे भीमराव अंबेडकर, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। भीमराव अंबेडकर की अगर बात की जाए तो भीमराव अंबेडकर का जन्म अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ इक्यानवे में जन्म होता है। मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में इनकी हो जाती है, ठीक है। चौदह अप्रैल को इनका जन्म होता है, चौदह अप्रैल को इनका बर्थडे मनाया जाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे भीमराव अंबेडकर जी का। इंदौर के पास मऊ छावनी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। जन्म के समय उनका नाम भीम सकपाल हुआ करता था, महार जाति से बिलोंग करते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र में ये महार जाति अछूत समझी जाती है। अछूतोद्धार को लेकर के बड़ा काम किया, दलितों को लेकर के बड़ा काम किया इन्होंने, ठीक है। पूरा विस्तार से इन्होंने एक प्रकार से जो आर्थिक विचार दिए उसके बारे में पूरा विस्तार से मैं चर्चा करूंगा, ठीक है। इसके बाद में अगले विद्वान हैं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की अगर बात की जाए, बहुत विद्वान आदमी है और समाजशास्त्री भी रहे हैं। एक सामाजिक एक प्रकार से बोले तो जो ये हैं एक प्रकार से अच्छा, द एवोल्यूशन ऑफ प्रोविंस मतलब कि प्रोविंशियल फाइनेंस इन इंडिया एक पुस्तक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुस्तक बड़ी फेमस पुस्तक रही है। सभी के बारे में हम लोग डिटेल में जानकारी देखेंगे। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की अगर बात की है, 1910 में इनका जन्म होता है, ठीक है, और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में होती है। ये एक प्रकार से इनकी अगर बात करें डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की, इनके नाम पर अयोध्या में यूनिवर्सिटी भी है। भीमराव अंबेडकर के नाम से एक प्रकार से आगरा में यूनिवर्सिटी है, बिहार में यूनिवर्सिटी है। तो आप देखेंगे सब बहुत विद्वान आदमी रहे हैं। राम मनोहर लोहिया की अगर बात की है तो ये एक प्रकार से समाजवाद की विचारधारा जो है उसको फॉलो करते हैं, और वैसा समाजवाद जो एक प्रकार से पाश्चात्य समाजवाद या मार्क्सिस मार्क्सिज्म है उस उसको नहीं, उससे अलग या एक प्रकार से नवीन समाजशास्त्र की बात करते हैं अपने हिसाब से, ठीक है, भारतीय समाजशास्त्र की बात करते हैं, ठीक है। इनकी बात की तो बीसवीं सदी के महान विचारक हैं, विलक्षण प्रतिभा के धनी व्यक्ति हैं, वैचारिक क्रांति के नायक हैं। तेईस मार्च को उनका जन्म हुआ था 1910 में अकबरपुर में, ठीक है, ध्यान रखेंगे, अंबेडकर नगर में पड़ता है अकबरपुर, यहीं उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। और बड़े विद्वान आदमी थे, कई पुस्तकें इनकी फेमस हैं, जैसे मार्क्स गांधी और समाजवाद पुस्तक लिखी, व्हील ऑफ हिस्ट्री नाम की पुस्तक लिखी, भारत विभाजन के दोषी व्यक्ति पर इन्होंने पुस्तक लिखी। तो कई पुस्तकें इनकी बड़ी फेमस रही हैं और आर्थिक विचार इनके जो रहे हैं उन आर्थिक विचारों के बारे में भी हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। इसके बाद में अगले विद्वान हैं हमारे महात्मा गांधी जी। गांधी जी एक प्रकार से भले ही एक प्रकार से समाजशास्त्री ना रहे हों और शास्त्री ना रहे हों, लेकिन आर्थिक तंत्र को लेकर के बड़ा विचार इन्होंने दिया, शिक्षा को लेकर के विचार दिया। हर एक क्षेत्र में गांधी के विचारों को आप देखेंगे तो गांधीयन economics की अगर बात किया है, गांधी जी के बारे में अगर बताऊं तो गांधी जी मतलब जो लोहिया की चौखंभा एक प्रकार से योजना है, लोहिया ने सात क्रांतियों की बात करी है, नए समाजवाद की बात करी है, चौखंभा राज की परिकल्पना करी है लोहिया ने, तो उन सभी के बारे में गांधी के आर्थिक विचारों में एक प्रकार से गांधी कहते हैं अर्थ जीवन का साध्य नहीं साधन है, अर्थ के विषय में आदर्श भोग नहीं त्याग होना चाहिए। तो गांधी के बारे में विस्तार से हम जानेंगे, गांधी किन किन चीज़ों के बारे में बताते हैं। और इनका जन्म हुआ था गांधी जी का कब भैया? अठारह सौ उनहत्तर में गांधी जी का जन्म होता है, ठीक है। उन्नीस सौ अड़तालीस में इनका मृत्यु होती है गांधी जी की, ठीक है। तो कुल मिलाकर गांधी जी का जन्म कब होता है? दो अक्टूबर को इनका जन्म होता है, ठीक है। पोरबंदर गुजरात में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। करमचंद एक प्रकार से इनके पिताजी का नाम था, क्लियर। तो मोहन मतलब मोहनदास करमचंद गांधी इनका पूरा नाम है गांधी जी का, ठीक है। बहुत राष्ट्रपिता की उपाधि भी इनको मिली। तो पूरी डिटेल में जानकारी इन्होंने आर्थिक तंत्र को लेकर के आर्थिक विचार इन्होंने क्या दिए हैं। ऐसे ही अगले विद्वान महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ इनके नाम से बनारस में यूनिवर्सिटी भी चलती है, ठीक है। ऐसे ही अगले विद्वान हैं, आठवें विद्वान है पंडित दीनदयाल उपाध्याय। पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम से गोरखपुर में यूनिवर्सिटी चलती है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की अगर बात की तो बड़े फेमस एक प्रकार से विद्वान है पंडित दीनदयाल उपाध्याय, ठीक है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो हैं एक प्रकार से आधुनिक भारतीय चिंतन में श्री अरविंद और महात्मा गांधी की भांति राष्ट्रवादी विचारधारा के प्रतिनिधि विचारकों में से एक हैं, ठीक है। इनके जन्म की बात की तो इनका जन्म हुआ था दीनदयाल उपाध्याय जी का उन्नीस सौ सोलह में इनका जन्म होता है, मृत्यु उन्नीस सौ अड़सठ में होती है, ठीक है। बहुत विद्वान आदमी भी थे ये, दैवी गुण संपन्न व्यक्ति थे ये, ठीक है।
धनकिया नाम के गांव में इनका जन्म होता है 1916 में, ठीक है, सितंबर महीने में। कुशाग्र बुद्धि के बालक थे शुरुआत से ही ये, ठीक है। आगे देखते हैं अगला जो अगले विद्वान हैं, नौवें चैप्टर में हम लोग जे के मेहता के बारे में पढ़ेंगे। जे के मेहता बेसिकली अगर बात की है तो ये एक प्रकार से प्रोफेशनली arthshastra के रूप में हमारे समक्ष आते हैं। जे के मेहता की बात करें तो जे के मेहता कौन है? जे के मेहता एक प्रकार से प्रथम अर्थशास्त्री प्रोफेसर भारत के पहले यही रहे प्रोफेसर जे के मेहता। भारत के प्रथम अर्थशास्त्री में एक प्रकार से इनका नाम आप जान सकते हैं। 1901 में इनका जन्म होता है, 1980 में इनकी मृत्यु होती है, ठीक है। प्रोफेसर जे के मेहता की अगर बात की जाए तो सैद्धांतिक arthshastra के विश्लेषण और विवेचना में भारतीय दर्शन और दृष्टिकोण को इन्होंने अपनाया। प्रोफेसर जे के मेहता एक प्रकार से 25 दिसंबर मुंबई के एक पारसी परिवार में इनका जन्म होता है 1901 में, ठीक है। राजनंद गांव से इनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा होती है। बाद में इनकी बड़ी पुस्तक पुस्तकें बड़ी फेमस हैं, जैसे एडवांस इकोनॉमिक थियरी पुस्तक इनकी है, letters on modern economic theory, fundamentals of economics, economics of growth, economic philosophy, ऐसी कई पुस्तकें इनकी जे के मेहता की हैं। तो प्रोफेसर जे के मेहता एक प्रकार से विद्वान आदमी है और arthshastra के एक प्रकार से या प्रथम अर्थशास्त्री आप मान सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक व्यवस्थित अर्थशास्त्री थे। अभी तक एक प्रकार से आप विचारकों के बारे में पढ़ रहे थे जिन विचारकों ने आर्थिक विचार दिए हैं, लेकिन वो प्रोफेशनली अर्थशास्त्री नहीं थे। लेकिन अब जो ये प्रोफेसर जे के मेहता या अमर्त्य सेन या जगदीश भगवती, ये सब एक प्रकार से जो है एक प्रोफेशनली arthshastra हैं। ये भारतीय अर्थशास्त्रों की मैं बात कर रहा हूँ, जिसमें अगले आपके हैं अमर्त्य सेन जी। अमर्त्य सेन और भगवती जगदीश भगवती, अमर्त्य सेन और जगदीश भगवती ये ये भी एक प्रकार से एक प्रोफेशनली arthshastra के रूप में हमारे समक्ष आते हैं, ठीक है। प्रोफेसर जे के मेहता के विचारों को समझने के बाद में हम लोग अमर्त्य सेन के विचारों के बारे में जानेंगे। अमर्त्य सेन बेसिकली बात की है तो इनका जन्म कब हुआ था? अमर्त्य सेन का जन्म हुआ था भैया तीन जो है नवंबर को, ठीक है, 1933 को इनका जन्म हुआ था शांति निकेतन में। इनकी शिक्षा दीक्षा जो हुई है एक प्रकार से Shanti Niketan Calcutta presidency college of Oxford के ट्रिनिटी नाम के कॉलेज से हुई है। तेईस वर्ष की उम्र में ही जावेदपुर विश्वविद्यालय कलकत्ता में प्रोफेसर बन जाते हैं अमर्त्य सेन जी, ठीक है। economics, तो economics के क्षेत्र में बड़ा काम किया इन, इनको भारत रत्न भी मिला है उन्नीस सौ निन्यानवे में, ठीक है। और इनको नोबल मिला चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानबे को प्रोफेसर अमर्त्य सेन को arthshastra के विषय में नोबल पुरस्कार सम्मानित हैं अमर्त्य सेन। तो इनके बारे में विस्तार से हम जानेंगे। इसके अंदर जगदीश भगवती की अगर बात की है तो जगदीश भगवती के बारे में भी विस्तार से हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। जगदीश भगवती जो हैं इनके बारे में अगर बताऊँ, अच्छा, जगदीश भगवती और प्रोफेसर अमर्त्य सेन और प्रोफेसर जे के मेहता, ये तीन ऐसे अर्थशास्त्री हैं जो कि प्रोफेशनली अर्थशास्त्री हैं। समा मतलब ये arthshastra के प्रोफेसर रह चुके हैं और कई विश्वविद्यालय में काम किया है, बहुत ज़्यादा एक प्रकार से arthshastra को जो है आगे बढ़ाया इन्होंने। जगदीश भगवती की अगर बात की जाए तो प्रोफेसर जगदीश भगवती का जन्म 1934 में हुआ था। इनका जन्म कब हुआ था? 1934 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर? एक गुजराती परिवार में इनका जन्म हुआ था, गुजरात के थे, ठीक है। सिंडनहैम कॉलेज मुंबई से बीकॉम की डिग्री प्राप्त करी। फिर उसके बाद में कैम्ब्रिज के सेंट जॉन कॉलेज में अध्ययन करने के लिए इंग्लैंड की यात्रा करी। कैम्ब्रिज में एक प्रकार से इन्होंने arthshastra में दोबारा बीए किया, ठीक है, 1956 में।
तो कई काम किए इन लोगों ने मिलकर के, इनकी कई पुस्तकें हैं, इनको कई पुरस्कार मिला, ठीक है, सारी चीज़ों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। अमर्त्य सेन और जगदीश भगवती से कई प्रश्न परीक्षा में आए हैं पिछली बार, तो मैं उन प्रश्नों को भी एक प्रकार से यहाँ पर रखने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो इन सभी के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो ये तो कुछ भारतीय विद्वान थे जिनके बारे में मैंने आपको बताने का प्रयास किया। बाकी हम लोग एक प्रकार से चैप्टर वाइज वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे, हम चर्चा करते रहेंगे, इन सभी के बारे में विस्तार से मैं बताऊंगा, ठीक है। तो एक एक चैप्टर में हम लोग एक एक विद्वानों के बारे में, उनके आर्थिक विचारों के बारे में समझते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए आगे देखते हैं। प्लेटो की अगर बात करें तो प्लेटो जो हैं, प्लेटो की अगर बात करें तो प्लेटो आपके बारे में जानते हैं। प्लेटो जो है ये एक प्रकार से प्लेटो और अरस्तु, प्लेटो जो है ये गुरु हैं। किसके गुरु हैं प्लेटो? अरस्तु के गुरु हैं प्लेटो, ठीक है। और अरस्तु कौन है? अरस्तु शिष्य हैं, ठीक है। अरस्तु कौन है? शिष्य हैं। और प्लेटो का गुरु कौन है? प्लेटो के गुरु हैं भैया सुकरात। क्या नाम है? सुकरात। तो ठीक है। अच्छा, प्लेटो और अरस्तु का नाम आप देखते हैं हर स, हर एक सब्जेक्ट में लिया जाता है, क्योंकि इन्होंने भी अच्छा काम किया है। तो प्लेटो के बारे में, प्लेटो ने क्या आर्थिक विचार दिए, अरस्तु ने क्या आर्थिक विचार दिए, इनके बारे में पढ़ना है। फिर इसके बाद में वाणिकवाद के बारे में पढ़ना है, ठीक है। वाणिकवाद एक विचारधारा है, इस विचारधारा के बारे में जानेंगे जो एक प्रकार से economics से संबंधित है, तो इसके बारे में समझेंगे। इसके बाद में विदेशी विचारधारा, ये सब है, प्रकृतिवाद, ठीक है, प्रकृतिवाद के बारे में समझने का प्रयास करेंगे, विस्तार से हम जानेंगे प्रकृतिवाद क्या है। इसके अलावा एडम स्मिथ, एडम स्मिथ का नाम अगर मैं आपको बताऊं तो एडम स्मिथ वह व्यक्ति हैं जो कि arthshastra के जनक माने जाते हैं। arthshastra के कौन है? ये जनक है, फादर ऑफ economics हैं एडम स्मिथ। तो एडम स्मिथ के बारे में विस्तार से हम जानेंगे, एडम स्मिथ का क्या योगदान रहा है arthshastra में, पूरी जानकारी मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। इसके बाद में हम लोग आगे बढ़ेंगे और सोलहवें चैप्टर में डेविड रिकार्डो, रिकार्डो भी एक प्रकार से विदेशी इतिहासकार है, मतलब विदेशी अर्थशास्त्री हैं, बहुत विद्वान आदमी हैं। डेविड रिकार्डो का एक प्रकार से कई सारे सिद्धांत आपके पाठ्यक्रम में आपको मिल जाएंगे, उनके बारे में हमको पढ़ना है, इन्होंने क्या आर्थिक विचार दिए उसके बारे में जानेंगे। फिर इसके बाद में हम लोग टॉमस रॉबर्ट माल्थस के बारे में जानेंगे। माल्थस वही व्यक्ति जिन्होंने जननांकिकी का सिद्धांत दिया, जनसंख्या विस्फोट का सिद्धांत दिया, इनके बारे में डिटेल में हम लोग जानकारी देखेंगे और इनके द्वारा दिए गए आर्थिक विचारों के बारे में हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा सिसमांडी एक विद्वान है, इनके बारे में समझेंगे, ठीक है। उसके बाद में कार्ल मार्क्स जो कि वर्ग संघर्ष की विचारधारा देते हुए, कार्ल मार्क्स की अगर बात की द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की विचारधारा देते हैं। हालांकि उन सभी के बारे में हमको नहीं पढ़ना है, लेकिन आर्थिक विचार जो उन्होंने दिए हैं, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत जो दिया है कार्ल मार्क्स ने, उसके बारे में विस्तार से हम बताएंगे। इसके अलावा ये विद्वान आ गए भैया, बहुत इंपॉर्टेंट विद्वान है, जेबीसी का बाजार नियम बड़ा फेमस है। जेबीसी के बारे में विस्तार से जानेंगे, कौन है, क्या कहाँ पढ़ाई करी, कौन कौन सी पुस्तकें लिखी, यहाँ सबसे प्रश्न परीक्षा में आते हैं और एक प्रकार से इनके विचार क्या रहे, पूरा डिटेल में हम लोग जानकारी देखेंगे। इसके अलावा 21 नंबर चैप्टर में John Stuart Mill, John Stuart Mill की अगर बात की, ये भी बड़े विद्वान आदमी रहे हैं। उपयोगितावाद का सिद्धांत जो दिया, चाहे जर्मी बेंथम की बात करें, चाहे जॉन स्टुअर्ट मिल की बात की जाए। जॉन स्टुअर्ट मिल के पिताजी का नाम था जेम्स मिल। क्या नाम था इनके पिताजी का भैया?
जेम्स मिल, ठीक है, जेम्स मिल के पुत्र हैं, ठीक है, जेम्स मिल के पुत्र हैं और एक प्रकार से बेंथम के चेले हैं, यानी बेंथम जो थे इनके गुरु थे, जब मतलब जॉन स्टुअर्ट मिल के गुरु थे कौन? जर्मी बेंथम। बेंथम एक प्रकार से उपयोगितावाद के सिद्धांत को देते हैं, लेकिन ये एक प्रकार से ये जॉन स्टुअर्ट मिल हैं, इन्होंने एक प्रकार से उस विचार को अपने हिसाब से लिया और उपयोगितावाद के सिद्धांत को आगे चल करके बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से उसको रिप्रेजेंट करने का काम किया। बाईसवें चैप्टर में हम लोग चर्चा करेंगे अल्फ्रेड मार्शल के बारे में, मार्शल, पीगू, इन सभी के बारे में विस्तार से। मार्शल बड़े अच्छे अर्थशास्त्री, मार्शल, पीगू, जेबी से, ठीक है, और माल्थस, ये सभी विद्वान ऐसे हैं जो कि एक प्रकार से आपकी परीक्षा में यहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा आए हुए हैं। तो इन सभी के बारे में, इनके विचारों के बारे में हम लोग देखेंगे। इसके बाद में अगले, अगला चैप्टर आपको पढ़ना है Arthur Cecil Pigou. Arthur Cecil Pigou इनका पूरा नाम है, हालांकि पीगू नाम से फेमस हैं, ये मार्शल नाम से फेमस हैं, ठीक है। और इसके अलावा जोसेफ ए सुम्पीटर, सुम्पीटर के भी बहुत सारे आर्थिक विचार हैं जिनके बारे में हम, हम लोगों को विस्तार से जानना है। फिर इसके बाद में हम लोग पच्चीसवें चैप्टर में पहुंचेंगे। पच्चीसवें चैप्टर में हम लोगों को सीमांतवादी, जो सीमांतवाद के जो अग्रदूत विचारक रहे हैं या सीमांतवादी जो क्रांति लाने वाले विचारक रहे हैं, उन विचारकों के बारे में हमको जानना है। फिर इसके बाद में यूजिन वान बाम बैबर्ग के बारे में जानना, आधुनिक अर्थशास्त्री हैं ये सब, ठीक है। यहाँ से प्रश्न थोड़ा सा कम जरूर आते हैं, लेकिन हाँ आ सकते हैं, तो हम लोग जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। फ्रेडरिक वान वीजर के बारे में समझेंगे। इसके अलावा पी एच जो है बिकस्टीड के बारे में जानेंगे, जोहन गुस्टाव नट बिक्सेल के बारे में, और इसके अलावा इरविंग फिशर, फिशर के बारे में बड़ा प्रश्न पूछा जाता है, तो फिशर भी आपकी परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो इन सभी के बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। इस तरीके से आपका जो syllabus होगा इसमें हम तीस चैप्टर के माध्यम से आपका संपूर्ण syllabus कवर करवाने का प्रयास करेंगे। तो ये आपका एक प्रकार से कुछ syllabus था जिसके बारे में मैंने बताया, और जब मैं आपको समझाऊंगा तो आपकी अपनी भाषा में और सरलतम भाषा में आपको समझाने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो ये आपका syllabus था। एक चीज़ यहीं पर और आपको बता दूं, अगर आपको हिंदी साहित्य का पूरा का पूरा कोर्स पढ़ना है, हिंदी का कोर्स जो है वो लॉन्च कर दिया गया है। हिंदी के कोर्स के लिए मात्र सौ रुपये प्राइस रखी गई है। आपके कहने पर आप लोगों ने लगातार एक प्रकार से कमेंट किया, लगातार व्हाट्सएप एसएमएस किए कि सर हिंदी साहित्य का कोर्स लॉन्च कर दीजिए, तो मैंने कोर्स लॉन्च कर दिया मात्र सौ रुपये में। जिनको लेना हिंदी का कोर्स वो एसएमएस करें इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर और तुरंत एक प्रकार से नामांकन करवा लें। तुरंत एसएमएस एक मतलब करेंगे नहीं करेंगे एसएमएस करें, इस पर एसएमएस करना है, इस पर पैसे नहीं भेजना है, इस पर एसएमएस करना है। और तुरंत जो है आप जब एसएमएस करेंगे कि सर हमको हिंदी साहित्य ba 3rd semester का कोर्स चाहिए, आपके पास एक मैं क्यूआर स्कैनर सेंड करूंगा, उसी पर आपको मात्र हंड्रेड रुपये जो होंगे वो पे कर देने होंगे, चाहे गूगल पे, फ़ोन पे, जो कुछ भी आप चलाते हैं यूपीआई माध्यम, आप करके स्क्रीनशॉट भेज देंगे, तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। और वहाँ पर आपको पीडीएफ नोट्स, चैप्टर वाइज क्लासेस यानी वीडियो लेक्चर और पीडीएफ नोट्स, इसके अलावा आपको जो आने वाले समय में मॉडल पेपर्स और लगातार जो लाइव क्लासेस होंगी उनकी इन्फॉर्मेशन, और इसके अलावा और भी तमाम प्रकार के डिटेल में जो पीडीएफ नोट्स होती हैं, यहाँ तक इसे eco-, economics की क्लास होगी, इसकी पीडीएफ नोट्स भी आपको वहाँ पर मिलती रहेगी। तो आप सभी लोग एक प्रकार से <coughs> कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो भी चाहें ज्वाइन कर सकते हैं। हिंदी नहीं भी लिए हैं, अदर सब्जेक्ट लिए हैं और आप एक प्रकार से हमसे पर्टिकुलर जुड़ना चाहते हैं, पीडीएफ वगैरह उसमें प्राप्त करना चाहते हैं, तो भी आप कोर्स लेकर के पीडीएफ वगैरह प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ पर आप एसएमएस करें। इस समय लगातार एक प्रकार से क्लासेस आपकी चल रही हैं और 3rd semester को लेकर के मैं लगातार एक प्रकार से आ गया हूँ और सोशोलॉजी का भी सिलेबस मैंने डिस्कस करना है। अभी सोशोलॉजी में हम लोग सोशल चेंज एंड मूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे, इसकी सिलेबस के बारे में मैं जल्दी डिस्कस कर दूंगा। इसके अलावा मध्यकालीन इतिहास का सिलेबस हो चुका है, हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया 1757 से 1950 तक के इतिहास के बारे में आपको पढ़ना है, पर मध्यकालीन इतिहास के बारे में प्राचीन इतिहास का सिलेबस वो भी बन चुका है, जल्द ही आपके समक्ष आ जाएगा। और इस तरीके से पॉलिटिकल साइंस और भी जियोग्राफी, इन सभी का सिलेबस ऑलरेडी करवा चुका हूं मैं, सिलेबस डिस्कस हो चुका है, बस चैप्टर वाइज वीडियो देनी बाकी है। अब एक प्रकार से जैसे आप लोग जुड़ जाएं हमने हमारे साथ, हमारे कुछ भारी संख्या में लोग इसको देखने लगे, आपकी क्लासेस मैं प्रारंभ करवा दे रहा हूँ, आप लोग देखते रहिएगा। प्लेलिस्ट बनाऊंगा, उसी प्लेलिस्ट में आपको चैप्टर वाइज वीडियो जो होंगी वो स्टेप बाय स्टेप मिलती रहेंगी। तो आप सभी लोग SHUKLAStudyPoint चैनल की जो वीडियोज़ है, वैसे पुरानी वीडियोज़ जो पड़ी हुई हैं चैनल पर, आप उनको जरूर देखें। मॉडल पेपर और आपकी यूनिवर्सिटी संबंधित कई सारे एक प्रकार से जो क्वेश्चन पेपर हैं, वीडियो लेक्चर्स हैं, मॉडल पेपर्स हैं, और वो सब आपको मिल जाएंगे। तो आप अभी मैं सजेस्ट यही करूंगा कि आप सिलेबस देखने के बाद में जो पुरानी वीडियोज़ हैं एक बार आप उनको देख लें। जब आप पुरानी वीडियोज़ को देख लेंगे, नई क्लास जो होंगी एक प्रकार से उसमें आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा, क्योंकि पुरानी क्लास जब आप देखेंगे, मॉडल पेपर्स देखेंगे, तो उनमें आपको एक पता चलेगा कि कैसे प्रश्न आते हैं, क्या-क्या इसमें चीज़ें होती हैं, पूरी जानकारी आपको वहाँ पर मिलेगी। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी तरीके से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। ठीक है, धन्यवाद।